हेलो बच्चों, इस बुक के सारे चैप्टर्स पाने के लिए आई बटन पे क्लिक करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो बच्चों अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक करने वाले हैं हम, और वो है हमारा सॉल्युबिलिटी। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सॉल्युबिलिटी क्या होता है? In different substance dissolve to different extent in the same volume of a given solvent. इसका मतलब क्या, और यहाँ पे बोला हुआ in other words they have a different solubility. मतलब क्या है बच्चों की हर सब्सटेंस uh, की सॉल्युबिलिटी अलग होगी। जैसे कि चीनी की सॉल्युबिलिटी पानी में चीनी को घोलने की सॉल्युबिलिटी अलग होगी, नमक की, नमक को अगर मैं चीनी में, नमक को अगर मैं पानी में घोलूंगा उसकी सॉल्युबिलिटी अलग होगी। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल दे रखा है, देखो for example mass of sodium chloride, ठीक है, सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड, और यहाँ पे एक और दे रखा है पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है। अब सोडियम क्लोराइड देखो, अब यहाँ पर क्या है, दोनों की सॉल्युबिलिटी अलग अलग है कि भाई बोल रहे हैं कि 100 ग्राम और टेम्परेचर के 40 डिग्री सेल्सियस में दोनों की सॉल्युबिलिटी अलग है। देखो जो सोडियम क्लोराइड है वो कितने में हो जाता है, वो हो जाता है 36.5 ग्राम में, ठीक है, सॉल्युबल हो जाता है। और यहाँ पे पोटेशियम नाइट्रेट है वो है 65 ग्राम में। देखो एक फिक्स टेम्परेचर है, देखो एक फिक्स टेम्परेचर और एक फिक्स मास है, ठीक है, पर यहाँ पे देखो दोनों की सॉल्युबिलिटी अलग अलग है, ठीक है ना। तो समझ में आ गया, हर सब्सटेंस की सॉल्युबिलिटी अलग होती है, हर सब्सटेंस की, ठीक है, तो इतना समझ में आ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे यही बता रखा है कि भाई solubility of a solid in a particular solvent at a given temperature is equivalent to the maximum number of uh, gram of solute necessary to uh, saturate 100 gram of that solvent at that temperature, ठीक है। तो बिल्कुल वही वाली बात है जो अभी मैंने ऊपर बताई, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या कह रहा है, a substance that has a negligible solubility is called insoluble. बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जिस जिस सब्सटेंस की बहुत ही कम सॉल्युबिलिटी होती है उसको क्या बोलता हूं मैं, इनसॉल्युबल, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये देखिए सिल्वर, सिल्वर क्लोराइड, ठीक है, यहाँ पे silver chloride, silver chloride which has zero point zero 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 one five gram as its solubility. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें एक नंबर पे क्वेश्चन आता है बच्चों, ये तो ये जरूर उतारिएगा कि जो सिल्वर क्लोराइड है, उसकी सॉल्युबिलिटी बहुत ज़्यादा कम होती है, इसलिए उसको क्या बोलते हैं, इनसॉल्युबल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ये वन पॉइंट हो गया, ये फर्स्ट पॉइंट हो गया, आप इसको उतार लीजिए, एग्जाम पर भी लिख लीजिए। सिल्वर क्लोराइड जिसका जीरो इतना क्या होता है, इतना ग्राम सॉल्युबिलिटी होता है, ठीक है। फिर हम आते आगे आते हैं इन अनदर हैंड, अच्छा इसके बारे में बाद में आएँगे, पहले इसमें आते हैं। इस substance having high solubility such as sodium chloride is simply called soluble. अब जिसकी, जिसकी सॉल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा हाई होती है उसको क्या बोलते हैं हम, सॉल्युबल बोलते हैं। जिसकी सॉल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा हाई होती है उसको क्या बोलते हैं हम, सॉल्युबल। और उसमें क्या है, सोडियम क्लोराइड है, ठीक है, सोडियम क्लोराइड है। अच्छा, जिसकी सबसे कम होती है वो इनसॉल्युबल, जिसकी सबसे ज़्यादा होती है वो सॉल्युबल। और जिसकी इन दोनों के बीच में होती है उसको क्या बोलते हैं हम, इन दोनों को क्या बोलते हैं, स्प्रेंगली सॉल्युबल, ठीक है। यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, जिसकी हाई, हाई सॉल्युबिलिटी से थोड़ा सा कम होती है, है ना। यहाँ पे देखो, the more than negligible but less than high solubility is called spring, sparingly soluble, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के बीच में रहता है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम थोड़ा, ओके। <clears throat> तो यहाँ पे ये जो चीज़ है determination, determination of the soluble solute of a particular temperature, यहाँ पे आपको नहीं करना, बस यहाँ से आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम फैक्टर अफेक्टिंग सॉल्युबिलिटी। ये फैक्टर क्या, क्या फैक्टर है जो सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, एक नंबर दो नंबर में आ जाता है, क्वेश्चन पूछते हैं टीचर्स कि भाई क्या फैक्टर है सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करने का, व्हाट आर द फैक्टर्स ना। तो पहला फैक्टर क्या है भाई, size of a solute particle, ठीक है। सबसे पहले तो साइज पता होना चाहिए, साइज ऑफ ए सॉल्यूट, ठीक है। यहाँ पे क्या है देखो भाई, जो जिस चीज को मैं मिला रहा हूँ पानी में, जिस चीज को मिला रहा हूँ उसका साइज भी तो पता होना चाहिए। देखो यहाँ पे smaller the size of a solute particle greater is the surface area expose to the solvent and therefore the greater is the solubility of a solvent. बिल्कुल सही बात है भाई। अगर मैं चीनी का एक दाना लूँ और उसको पानी में मिला दूँ तो ऑब्वियस सी बात है वो बहुत जल्दी घुल जाएगा, उसका जितना कम साइज होगा उतना ज़्यादा वो सॉल्यूबल हो जाएगा, है ना। जितना कम, अ, उसका साइज होने वाला है उतना उसका ग्रेटर क्या होगा, greater is its total, greater is its total surface area expose to the solvent. बिल्कुल सही बात है, सॉल्वेंट पर एक्सपोज जाएगा टोटल सरफेस एरिया में, और वहां पे क्या होगा, therefore the greater is the solubility of a solvent. तो उस सॉल्युबिलिटी ग्रेटर क्या होगा उसका, उस सॉल्वेंट की सॉल्युबिलिटी हो जाएगी, क्योंकि एक दाना है तो आराम से घुल जाएगा, है ना। फिर दूसरा आता है स्ट्रिंग, तो यहाँ पे This bring more to the solvent in the contact with the solute and thus increase the rate of formation of solute. Obvious सी बात है, अब ये जैसे पानी है, अब पानी में मैंने क्या डाला, एक चम्मच क्या डाल दिया, चीनी डाल दी, एक चम्मच चीनी डाल दी, अब उसको ऐसे ही रहेगा, वो घुलेगा नहीं, पर आप क्या करोगे, उसी चम्मच से उसको थोड़ा हिला दोगे, ऐसे करके हिला दोगे चम्मच से, ऐसे कट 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 कट, तो भाई वो आराम से क्या हो जाएगा, डिजॉल्व हो जाए, जल्दी डिजॉल्व हो जाएगा, है ना। तो हम चम्मच से ऐसे ऐसे हिलाते हैं, उसी को बोलते हैं क्या, स्टरिंग, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या होता है भाई, temperature, the solubility of a gas in the liquid always decreases with the rise in the temperature. बिल्कुल सही बात है भाई, जो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस, जो गैस की सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी हमेशा क्या होता है, डिक्रीज होती है, हमेशा क्या होता है, डिक्रीज होती है जब मैं राइज इन टेम्परेचर करूं, जब मैं टेम्परेचर को बढ़ा दूं, तो ऑब्वियसली बात है कि solubility of gas is inversely proportional to the temperature, ठीक है ना। मतलब कि अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा ना तो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस कम हो जाएगी, या सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस अगर ज़्यादा रहेगी तो टेम्परेचर ऑब्वियसली बात है कम होने वाला है, है ना। और यहाँ पे इस केस में तो ठीक है सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस, पर जब सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड आता है ना, सॉलिड आता है तो ये directly proportional to the temperature हो जाता है। ये याद रखना, ये नोट्स आप बना लो, ये, ये चीज़ जरूर याद रखना कि भाई जब सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड होता है, अगर मैं उसको बढ़ाऊंगा तो टेम्परेचर भी, टेम्परेचर बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड भी बढ़ता है, टेम्परेचर घटता है तो सॉल्युबिलिटी ऑफ, अ, सॉलिड भी घट जाता है। जैसे कि एग्जांपल दूं कि आप अगर एक ठंडे पानी, बिल्कुल ठंडा फ्रिज से निकाला हुआ पानी लो और उस पर चीनी घोला घोलो, देखो बहुत बहुत लेट में घुलेगी। और मम्मी जब सुबह सुबह चाय बनाती है उसमें चीनी डालती है और उसको घोलती है, तुरंत घुल जाता है। मतलब क्या कि जब टेम्परेचर ज़्यादा होगा ना तो सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉलिड भी जल्दी होगी, और ऑब्वियसली बात है जो चीनी है वो तो सॉलिड ही है हमारा, है ना, तो वो जल्दी घुल जाएगा, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया होगा। फिर आते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक में, हमारा सॉल्युबिलिटी कर्व। अब ये सॉल्युबिलिटी कर्व क्या है, ऐसे कर कर देखो ये कर्व बनते हैं कि भाई ये ऐसे, ये ऐसे, भाई कौन कौन से सॉल्वेंट कितने, आ, टेम्परेचर में घुल जाते हैं, ये वही है सॉल्युबिलिटी कर्व, ठीक है। तो इसको आगे देखते हैं, बड़ा इजी है ये भी, बिल्कुल घबराना नहीं है, बहुत बहुत इजी चैप्टर्स हैं इसमें, बहुत इजी चैप्टर हैं, बच्चे डर जाते हैं थोड़ा देख के ना कि क्या आ गया नया, ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ईजी है, थोड़ा सा बस, अ, लैंग्वेज समझ लो और बाकी सब हो जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पे देखो ये सॉल्युबिलिटी कर्व है, देखो ये देखो सोडियम, सोडियम देखो यहाँ पे देखो, ये देखो सोडियम नाइट्रेट, देखो ये कहीं 60 और 70 के बीच में, 70 में है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए वो देखो पोटेशियम ब्रोमाइड, फिर ये देखो सोडियम क्लोराइड 30 के, थर्टी, फोर, थर्टी के बीच में, फिर ये देखो 22 के बीच में पोटेशियम क्लोराइड, ठीक है। ये देखिए ये ग्राफ है इनका, ये बता रहा है कि भाई इस टेम्परेचर में ना ये सॉल्यूबल हो जाते हैं, ठीक है। तो वही है हमारा सॉल्युबिलिटी कर्व, ठीक है। तो देखो सॉल्युबिलिटी कर्व क्या होता है, a solubility curve is a line graph that plots Change in solubility of solvent in a solvent, change in a change in solubility of a solute in a solvent against against a changing temperature, ठीक है ना। तो वही क्या है हमारा सॉल्युबिलिटी कर्व है। मैंने आपको बताया ना कि भाई एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में कोई भी सब्सटेंस कि भाई वो कब सॉल्व हो जाता है, कब डिजॉल्व हो जाता है या कब पानी में कब घुल जाता है, तो वो उसका पूरा क्या सॉल्युबिलिटी हमको यहाँ पे कर्व दे रखी है, ठीक है। अब सॉल्युबिलिटी कर्व है यहाँ पे देखो, तो देखो यहाँ पे कुछ देख लेते हैं इंपॉर्टेंट कि जहाँ से हमारा नंबर खींच सकते हैं हम। तो solubility curve of a substance like calcium sulphate, ठीक है, calcium sulphate shows that there is a decrease in their solubility with further rise in temperature, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि भाई जो सोडियम सल्फेट है, कहाँ है सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट देखो, सोडियम देखो, sodium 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 nitrate है यहाँ पे, सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट नहीं आया है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, a solubility curve of a substance like sodium sulphate, ये बहुत याद रखना, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको, जो मैं आपको यहाँ पे अंडरलाइन करता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। Solubility curve of a substance like sodium sulphate, sodium sulphate क्या होता है, shows that there is a decrease, वो हमेशा डिक्रीज करेगा जब उसकी solubility, there is a decrease in their solubility with further increase, उसकी सॉल्युबिलिटी घटेगी जब मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा, ठीक है। सोलि-, ये सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट की, सोडियम सल्फेट की, सोडियम सल्फेट की सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होगी जब मैं क्या करूंगा, राइज इन टेम्परेचर कहूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है जी, आगे बढ़े। अब यहाँ पे देखो ये सोडियम सल्फेट की तो डिक्रीज होती है जब सोडियम सल्फेट डिक्रीज होता है जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है, पर substance like sodium nitrate, sodium potassium nitrate, potassium bromide, ये जो ऊपर चार्ट है देखो ये, ये सारे, ये सारे क्या होते हैं कि भाई जब भी टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो इनकी सॉल्युबिलिटी भी इंक्रीज हो जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट भी। अब solution of sodium chloride increase only a little with increase in temperature. अब सोडियम क्लोराइड जो होता है बहुत ज़्यादा सॉल्युबल होता है, तो हल्की सी भी अगर मैं इसको टेम्परेचर दूं तो इसकी सॉल्युबिलिटी बहुत जल्दी बढ़ जाती है। तो बहुत ईजी है ये, कोई घबराने की बात नहीं है। बस यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है कि ये सॉल्युबिलिटी कर्व है, इसके एप्लीकेशन एक बार देखेंगे कि ये आता कहाँ है काम, है ना। अब भाई मैंने लेट सपोज मैंने पीरियोडिक टेबल बनाया है, वो काम कहाँ आ रहा है, है ना, पता भी तो होना चाहिए। तो एप्लीकेशन ऑफ सॉल्युबिलिटी कर्व ये काम कहाँ आता है देख लेते हैं, हमें पता भी तो चलना यार, कुछ बना रहे हैं उसका कुछ फंक्शन भी तो होना चाहिए, ऐसे नहीं हवा में बना दिया कोई भी चीज़। तो देखो यहाँ पे <clears throat> जो shape of a curve indicates how the solubility of a given substance in a sol solvent vary with the change in temperature. अब यहाँ पे देखो, the solubility of a substance at a particular temperature can be determined from the curve. अब जो सॉल्युबिलिटी है ना किसी भी सब्सटेंस की, उसकी कर्व से उसको पता करा जाता है, ठीक है। अब मैं देखूँगा चार्ट में भाई, भाई हाँ इसकी सॉल्युबिलिटी ज़्यादा है भाई, क्योंकि ये इसकी मतलब ये ग्राफ इसका उठा हुआ है, ठीक है। तो, अ, सेकंड वाला पॉइंट देखते हैं, solubility of a different solute in a sol, uh, solute in a solvent at a different temperature can be compared by comparing the respectively, uh, solubility curve plotted in the same chart. अब एक चार्ट में हम देख सकते हैं भाई किसका सॉल्युबिलिटी कर्व कम है, किसका सॉल्युबिलिटी ज़्यादा है टेम्परेचर के बढ़ते हुए, तो यहाँ से भी हम अप्लाई कर सकते हैं सॉल्युबिलिटी कर्व का, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है कि भाई हम देख सकते हैं कि effect of cooling of hot solution of different substance can be found from the curve. अब हम ये देख सकते हैं <clears throat> जब भी हम हॉट सॉल्यूशन के इफेक्ट ऑफ कूलिंग देखें, है ना, the effect of cooling of hot solution of different substance, मैंने किसी को हॉट किया और उसको छोड़ दिया, उसके बाद उसका इफेक्ट ऑफ कूलिंग हम डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंस का हम पता कर सकते हैं किस पे देख के, उस कर्व पे देख के। तो सिंपल है ये, काफ़ी इजी है। एक इस पर न्यूमेरिकल देख लेंगे और फिर यहाँ पे इसको भी हम ख़त्म करेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, 12 gram of saturated solution of potassium chloride at 20 degree Celsius evaporate to dryness, evaporate to dryness, leaves a solid residue. अब 12 ग्राम का सॉल्यूशन था, मतलब पानी और चीनी मिक्स थी, 12 ग्राम का था। अब बोल रहा है जब मैंने उसको इवेपोरेट किया, जब मैंने उसको आग में रखा, इवेपोरेट किया, तो भाई 3 ग्राम का मुझे क्या मिला, रेसिड्यू मिला। इसका मतलब जो घुला हुआ था, जो जो क्या था हमारा सॉल्यूट था, वो 3 ग्राम का हो गया। अब मुझे इसी का क्या निकालना है, इसी का सॉल्युबिलिटी निकालनी है। अब इसकी सॉल्युबिलिटी कैसे निकलेगी भाई, जब मैं 12 से 3 को माइनस करूँगा तो ऑब्वियस सी बात है कितना पानी रह गया मेरे पे, नौ, 9 ग्राम पानी रहा, ठीक है भाई। 3 ग्राम का रेसिड्यू मिला और 12 ग्राम का मेरे पास सॉल्वेंट था, तो मैं 12 से जब मैं 3 को माइनस करूँगा तो 9 ग्राम का वाटर मिल गया। अब मुझे क्या निकालना है, इसका सॉल्युबिलिटी निकालना है। अब जिसका सॉल्युबिलिटी निकालना होता है उसको हमेशा ऊपर रखा जाता है, तो three upon nine into hundred, तो हमारा परसेंट निकल जाएगा कितना, देखो यहाँ पे लिखा हुआ 33.3 ग्राम, तो 33.3 ग्राम का हमारा क्या निकल गया इसका solubility, solubility of X Y Z जो भी है, ठीक है। तो देखो कितना इजी हो जाता है ये, है ना। बाकी हम नेक्स्ट टॉपिक करते हैं हमारा, आ, effect and pressure of temperature on the solubility of gases in water liquid, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। तो बच्चों यहाँ पे ये क्या कह रहा है, देखिए यहाँ पे ये कह रहा है कि effect of pressure and temperature on solubility of gases in water. अब यहाँ पे क्या है, ये हेनरी लॉ दे रखा है। हेनरी लॉ क्या बोलता है भाई, ये बिल्कुल वही वाली बात है जो ये ऊपर मैंने बताई। हेनरी लॉ क्या कहता है कि भाई कोई भी, कोई भी at any temperature the mass of a gas dissolve, तो जो मास होगा <clears throat> of gas dissolve is, gas dissolve is directly proportional to, is directly proportional to the pressure, directly proportional to the pressure on the surface. Simple सी बात यह है कि जैसे मैंने कोक लिया, कोका कोला, अब मैंने कोका कोला लिया, ठीक है, कोका कोला में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड CO2, अ, उसमें डाली हुई है, तो CO2 है तभी उसमें फिज है, ठीक है। अब क्या है कि मैंने जब तक उसका ढक्कन लगा हुआ था तब तक उस पर फिज था, अब जैसे ही मैंने उसका ढक्कन खोला तो जो बबल्स थे कार्बन डाइऑक्साइड के वो ऊपर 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 आ गए। समझ में आ रहा है? मतलब क्या कि जब तक उस पर प्रेशर मेंटेन है ना तब तक उस पर CO2 dissolve रहेगी, ठीक है, तब तक वहाँ पर उसकी सॉल्युबिलिटी में मास ऑफ गैस डिसॉल्व रहेगी। जैसे ही उसका प्रेशर गया तो वो भी कम होने लग गया। इसका मतलब क्या कि जितना ज्यादा प्रेशर उतना ज्यादा mass of gas dissolve in it, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, यही हमारा हेनरी लॉ का, अ, हेनरी लॉ है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मैं इसको टिक यहाँ पे मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ जो जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो आप अपने, अ, प्रॉपर नोट्स बनाते रहो, क्योंकि यहाँ पे पूरा बुक है, बुक से आप आराम से प्रॉपर नोट्स बना सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट वाले पार्ट में हमारा। तो देखो ये एग्जाम्पल यही बोल रहा है जो मैंने आपको अभी बताया। <clears throat> ये क्या कह रहा है देखिए, हम्म, देखो, अ, on opening the soda, uh, bottle या फिर Coca Cola, uh, the dissolve gas rapidly bubbles out since the pressure on the surface of water suddenly decreases. बिल्कुल सही बात। देखो जब मैंने कोका कोला, अ, या फिर सोडा बोतल का जो ढक्कन था उसको अगर बंद ही रखा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल बंद रखा हुआ, तो उसमें अंदर प्रेशर मेंटेन रहता है। तो जैसे ही मैंने उसको खोला उसका प्रेशर हल्का हो गया। अब जैसे ही प्रेशर हल्का हुआ तो बबल्स आने लग गए। इसका मतलब जब भी मैं प्रेशर, अ, कम करूँगा तो मास ऑफ, अ, गैस डिजॉल्व वो भी कम हो जाएगा, और प्रेशर अगर ज्यादा रहेगा तो मास ऑफ गैस डिजॉल्व भी ज्यादा रहेगा। देखा नहीं आपने कि कोल्ड ड्रिंक की बोतल कितने दिनों तक रहती है, पर उसको ठंडा करो फिर वो बिल्कुल मस्त हो जाती है ना, पीने लायक हो जाती है, फिज रहता है उस पर। और उसको अगर खोल दो उसके बाद ठंडा भी कर लो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि उसका फिज सारा उड़ जाता है ना, क्योंकि प्रेशर मेंटेन नहीं हुआ उसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे हम नया टॉपिक करने वाले हैं, देखो क्रिस्टल्स एंड क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है ना। अब क्रिस्टल्स क्या होते हैं देखते हैं। A crystal is a homogeneous solid of, uh, definite geometrical shape. It has a, uh, symmetrical arrangement, smooth plane surface wi-, uh, which meet, uh, forming the sharp edges. अब देखो आपको पता होगा क्रिस्टल कैसे होते हैं, ऐसे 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 है ना, ऐसे मोती से होते हैं, ऐसे चमकदार होते हैं और क्रिस्टल होते हैं, शार्प एजेस होती है उनकी, शार्प एजेस होती है और सॉलिड होते हैं, ज्योमेट्रिकल शेप में होते हैं, जैसे कि क्यूबॉइड, क्यूबॉइड है ना, वो आगे देखेंगे हम। तो ये तो हमें पता चल गया कि क्रिस्टल्स क्या होते हैं, है ना। जैसे हम देखते हैं कि क्रिस्टल्स, मिश्री खाई होगी आपने, चीनी की मिश्री होती है, वो भी तो क्रिस्टल ही है फॉर्म में, ठीक है। फिर आगे आते हैं हम, क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है। क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, it is a process by which crystals of a substance are obtained by cooling और हॉट सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, सिंपल सी बात में मैं अगर आपको बताऊं कि क्रिस्टलाइजेशन क्या होगा कि अगर मैं पानी लूं और पानी में मैं क्या कर दूं, चीनी घोल दूं, बिल्कुल घोलते रहूं, घोलता रहूं, घोलता रहूं, ठीक है। उसके बाद जब मैं बहुत सारी चीनी उस पर घोल दूं, ठीक है, उसके बाद मैं क्या करता हूं, उस पर एक थ्रेड लगा दूं। ये आपने, अ, करा भी होगा बचपन में, टीचर्स, अ, आपको बहुत अच्छे से इसको गाइड करेंगे। जैसे कि मैंने क्या लिया, पानी लिया, पानी लिया, पानी लिया और पानी में मैंने चीनी इतनी ज्यादा घोल दी, तब तक घोली जब तक वो, जब तक वो क्या, क्या ना हो पाए कि मैंने इतनी चीनी घोली उस पर कि अब ऐसा टाइम आ गया कि ये चीनी घुल नहीं रही। तो उस पानी को मैंने लेना है और उसको मैंने क्या किया करना है, इवेपोरेट करना है। उसमें एक थ्रेड डाल दूंगा और उस पर इवेपोरेट करूंगा। जब वो इवेपोरेट होगा तो जितने भी, हम्म, सॉल्यूट है, सॉल्यूट क्या था हमारा, शुगर था, और जितने भी सॉल्यूट है वो सारे इस थ्रेड में चिपक जाएंगे। पानी इवेपोरेट हो जाएगा और जितने भी सॉल्यूट है इस थ्रेड में चिपक जाएगा, और जो, अ, थ्रेड में चिपका तो वो कैसे हो जाएगा, एक क्रिस्टल की श-, शेप में, क्रिस्टलाइजेशन, उसी को, उसी प्रोसेस को क्या बोला जाता है, क्रिस्टलाइजेशन। देखो it is a process by which crystals of a substance are obtained by cooling a hot saturated solution. किसी भी हॉट सैचुरेटेड सॉल्यूशन को जब भी मैं कूल करता हूं, या फिर ऑब्वियसली बात है इवेपोरेशन वाली बात है, अगर ऐसा होता है तो उसी को क्या बोला जाता है, क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है ना। तो देखो इसके बहुत सारे एग्जांपल्स हैं, मैंने बेस्ट एग्जांपल यहाँ पे शुगर वाला दिया आपको, या फिर सॉल्ट कैसे बनता है वो भी इवेपोरेशन से होता है, उसमें भी क्रिस्टल्स बनते हैं, है ना, सॉल्ट के, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं क्रिस्टल कितने प्रकार के होते हैं, क्यूबॉइड, ठीक है, क्यूबॉइड, फिर हो गया, अ, रोम्बोहाइड्रिक, ठीक है, रोम्बोहाइड्रिक, फिर ऑक्टाहेड्रल, फिर प्रिज्मेटिक, बहुत तरीके के होते हैं, ठीक है। तो ये आपको देख याद रखना है, बस सिंपल सी बात है। मेन इंपॉर्टेंट एक और क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, in laboratory the crystals may be obtained by following method. अच्छा, क्रिस्टल कैसे हम बना सकते हैं, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी एक नंबर के क्वेश्चंस आ जाते हैं। By cooling a hot saturated solution, मैं किसी भी हॉट सैचुरेटेड सॉल्यूशन को अगर कूल करूं तो क्रिस्टल बन जाते हैं। By slowly evaporating the saturated solution, saturated solution को हम इवेपोरेट करेंगे, बिल्कुल वो पानी और चीनी वाली बात।
By cooling a fuse mass, एक फ्यूज मास को मैं कूल करूंगा, और बाय सब्लिमेशन, सब्लिमेशन भी पता है आपको, है ना, उड़ता है ये, सब्लिमेशन के मेथड से भी हम क्या क्रिस्टलाइजेशन निकाल सकते हैं। अब बाकी एक्सपेरिमेंट है, एक्सपेरिमेंट आप खुद देखेंगे, अगर आपको नहीं आया तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना, फिर मैं इसको अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक में, hydrated and anhydrous substance. Hydrated and anhydrous substance होता क्या है? सबसे पहले तो मैं करते हैं आ, हमारे हाइड्रेटेड, ठीक है, <clears throat> ठीक है, substance which contain water molecules along with salt, है ना, जो सब्सटेंस, सब्सटेंस क्या कंटेन करे, water molecule, water molecule, substance which contain water molecule along with salts, है ना, सॉल्ट के साथ वाटर मॉलिक्यूल भी क्या करे, कंटेन करे, उसी को क्या बोला जाता है, उसी को क्या बोला जाता है, हाइड्रेटेड सब्सटेंस, है ना, हाइड्रेटेड सब्सटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी चीज देखो, substance which contain water molecule along with salt are called hydrated substance. जो भी पानी वाटर मॉलिक्यूल, सॉल्ट के साथ साथ वाटर मॉलिक्यूल को भी कंटेन करे, उसी को क्या बोलेंगे, हाइड्रेटेड सब्सटेंस। इतना समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, अब यहाँ पे अनहाइड्रस क्या होगा, अनहाइड्रस क्या होगा वो भी मैं यहाँ पे कर देता हूं, इसको हम थोड़े ग्रीन से करते हैं। A substance which do not contain any water along with the salt are anhydrous substance, ठीक है ना, ठीक है ना, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। इसका मतलब क्या कि भाई अनहाइड्रस क्या होगा, अनहाइड्रस क्या होगा, जो कि क्या नहीं करेगा, substance which do not contain, ऐसा सब्सटेंस जो पानी बिल्कुल भी कंटेन, पानी बिल्कुल भी क्या नहीं करेगा, कंटेन नहीं करेगा along with the salt. Salt है तो सॉल्ट ही रहने वाला है, उसके साथ पानी नहीं रहेगा, वो क्या होगा हमारा अनहाइड्रस सब्सटेंस, ठीक है। उसके एग्जांपल देख लिया, NaCl, potassium nitrate, ठीक है, सिंपल है। तो आगे बढ़ते हैं इस पे, हाइड्रेटेड है ना, हाइड्रेटेड ही हमने कर दिया है, अनहाइड्रस सॉलिड सब्सटेंस भी हमने कर लिया है, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे है water of crystallization. Water of crystallization ये भी अच्छा टॉपिक है। A fix amount of water is associated, अब देखो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, a fix amount of water that is associated with hydrate, hydrated crystals which is an integral part of a crystal is called water of crystallization. अब वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, फिक्स अमाउंट ऑफ वाटर होने वाला है जो कि क्या होता है, एसोसिएटेड विद हाइड्रेटेड क्रिस्टल। ये क्या होता है, यही वाटर क्या होता है, एसोसिएट होता है किससे, हाइड्रेटेड क्रिस्टल से, और उसी का हाइड्रेटेड क्रिस्टल का ये इंटीग्रल पार्ट है, इसी को क्या बोलेंगे, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। सिंपल है ये भी, इतना घबराने की बात नहीं है बिल्कुल भी इसमें, है ना।
एनहाइड्रस हमने कर लिया था, अनहाइड्रस हमने कर लिया था, बिल्कुल सही है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये आपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स है जो कि आपने खुद आपने एक बार इसको देखना है, बड़ा इजी है, आप इसको देख लो, बहुत इजी है, ज्यादा बिल्कुल घबराने की बात नहीं है इसमें, है ना। ये देखिए अनहाइड्रस हमने कर लिया था, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बार, यहाँ पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, अनहाइड्रस सब्सटेंस, अनहाइड्रस सब्सटेंस ये जो हम कर रहे थे, ठीक है। अनहाइड्रस में क्या होता है कि इसमें वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट नहीं होते, सॉल्ट रहता है बस सिर्फ, ठीक है ना। यहाँ पे हमें देखना है, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है अनहाइड्रस सब्सटेंस। देखो anhydrous salt can be obtain by hydrated salt and it can carefully remove the water of crystallization. It can be done by the direct heat. यहाँ पे देखो किस किस से हट सकता है, एक डायरेक्ट हीट से, एक heating in dry and hot, heating in under vacuum, ठीक है, और ड्राइंग एजेंट से, ठीक है ना। यहाँ पे आपको ये याद रखना है, ठीक है जी, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट, अ, टॉपिक है वो है हमारा, तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है हमारा efflorescence. A phenomena where a compound loses its water. ये एक ऐसा फिनोमिना है जहाँ पे ना, जहाँ पे ना एक कंपाउंड होता है, जो भी हमारा एक कंपाउंड है वो क्या करेगा, water compound loses its water of crystallization. यहाँ पे क्या है, phenomena where the compound loses its water of crystallization. वो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या करेगा, लूज करेगा on expose to dry air. कभी भी किसी भी ड्राई एयर अगर एक्सपोज हो जाता है ना, ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन अगर एक्सपोज हो जाएगा किस पे, ड्राई एयर पे, तो ये क्या कहलाएगा, इफ्लोरेंसी, ठीक है ना। अब this result to loss of crystalline shape. अब इससे क्या होता है, इफ्लोरेंस से क्या होता है कि इसका जो रिजल्ट आता है वो क्रिस्टल के शेप में लॉस होता है, ठीक है ना। Finally it crumbles into crystal into powder. अब जो क्रिस्टल होगा वो किसमें क्रम-, ए, स्क्रम्बलिंग हो जाएगा, किसमें टूट जाएगा, बिखर जाएगा, किसमें, पाउडर में बिखर जाता है। तो इसी मेथड को क्या बोलते हैं, इफ्लोरेंस, है ना, या इफ्लोरेंस, इफ्लोरेंस सब्सटेंस, ठीक है ना। एक और बार देख लेते हैं, a phenomena where the compound loses its water of crystallization. कोई भी एक compound water of crystallization lose कर देता है जब भी वो एक्सपोज हो जाता है ड्राई एयर में, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए इसके एग्जाम्पल, यहाँ पे बेस्ट एग्जाम्पल दे रखे हैं, एग्जाम्पल ऑफ इफ्लोरेंस सब्सटेंस। एक हमारा वॉशिंग सोडा हो गया, ठीक है, हमारा गूगल सॉल्ट हो गया और एप्सम सॉल्ट हो गया, ठीक है। तो ये हम देख सकते हैं, यहां से आप इसको राइट डाउन कर लीजिएगा पॉज करके, ठीक है। फिर हमारा जो सेकंड है डेलिक्विज्म, ठीक है। A certain water, uh, soluble substance when exposed to the atmosphere at a ordinary temperature absorb the moisture from the atmospheric air and become moist, lose the crystalline form. अच्छा, अब ये क्रिस्टलाइन फॉर्म कब, अ, लूज करेगा? तो ये क्या कह रहा है, a certain water soluble substance, a certain water soluble substance when expose to the atmosphere, कोई भी, ए, ए, वाटर सॉल्युबल सब्सटेंस जब एक्सपोज होगा एटमॉस्फेयर में एक ऑर्डिनरी टेम्परेचर में भी, तो वो क्या करेगा, वो सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा फ्रॉम एटमॉस्फेरिक एयर और उसको क्या बना देगा, मॉइस्ट बना देगा। और इसी के कारण क्या होगा, लूज ऑफ क्रिस्टलाइन फॉर्म हो जाएगा, ठीक है, वहाँ पे वो क्रिस्टलाइन फॉर्म लूज कर जाएगा अपना, ठीक है। सिंपल बात, सिंपल बातों में अगर मैं बोलूं तो ये क्या कर रहा है, देखो ultimately dissolving in the absorb water, ये क्या कर रहा है कि एक एब्जॉर्ब वाटर पे डिसॉल्व कर रहा है और फॉर्म सैचुरेटेड सॉल्यूशन, और सैचुरेटेड सॉल्यूशन बना रहा है। इसी को क्या बोला जाता है, इसी को बोला जाता है क्या, डेलिक्विज्म, ठीक है। तो ये बड़ा ही इजी है, बड़ा ही इजी है, ठीक है। फिर आगे नीचे चलते हैं हम। अब लास्ट जो हमारा है उसको बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस। अब हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस क्या होता है, a certain substance absorb moisture from the atmosphere when they are expose to it. Simple सी बात है, कोई भी सब्सटेंस लो, ठीक है, कोई भी सब्सटेंस है हमने, हमने यहाँ पे लिया, कोई भी substance, certain substance, certain substance absorb moisture, कोई भी सब्सटेंस जो कि मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर रहा है from the atmosphere when they are expose to it, उसी को क्या बोले जाएगा, hygroscopic substance. And this phenomenon is known as hygroscopy. और इसी को क्या बोला जाता है, हाइग्रोस्कोपी बोला जाता है। जैसे कि some examples of hygroscopic, uh, substance are sulphuric acid, phosphorus pentoxide और क्विक लाइम। जब भी क्या करेंगे, जब भी ये मॉइस्चर पे जाएँगे तो ये एब्जॉर्ब कर लेंगे, क्या कर लेंगे, वाटर वेपर एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक भी कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है drying and, uh, dehydrate, uh, dehydrating agent. तो अब देखते हैं। तो बच्चे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है ड्राइंग एंड डिहाइड्रेटिंग एजेंट। अब ड्राइंग एजेंट क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, drying agent are the substance that can readily absorb moisture from other substance without chemically, uh, chemically reacting with them. Simple सी बात है कि ड्राइंग एजेंट क्या होता है कि ड्राइंग एजेंट एक सब्सटेंस होता है जो कि मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है दूसरे सब्सटेंस से विदाउट, uh, केमिकली रिएक्टिंग। बिल्कुल उसके साथ रिएक्ट ना करके, उसके साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करेगा, बस उसका क्या करेगा, उसका मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेगा, उसी को क्या बोला जाता है, ड्राइंग एजेंट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, uh, कैल्शियम हाइड्रोक्लोराइड, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्लोराइड, और आपका हो गया फॉस्फोरस पेंटाऑक्साइड, फिर magnesium sulphate, dry sodium sulphate, etcetera etcetera, right.
ओके, तो इसी को क्या बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों, इसको बोला जाता है ड्राइंग एजेंट, ठीक है। अ, ओके, तो मैंने अभी आपको बताया ड्राइंग एजेंट क्या होता है, कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस, ठीक है, कोई भी एक ऐसा सब्सटेंस जो कि क्या कर ले, मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर ले दूसरे सब्सटेंस से और बि-, बिना किसी, अ, केमिकली रिएक्टिंग के, ठीक है ना, उसी को क्या बोला जाता है, ड्राइंग एजेंट, ठीक है। ओके, अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, अ, देखो अभी हमने क्या पढ़ा था, इससे पहले हमने अभी पढ़ा था, इससे अभी पहले हमने पढ़ा था ऑल हाई, हाइग्रो, अ, हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस। तो यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जितने भी ड्राइंग एजेंट होते हैं ना, वो सारे के सारे क्या होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक होते हैं, ठीक है। सारे ड्राइंग एजेंट क्या होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक होते हैं, याद रखना। और this substance are also called as desiccants and desiccating agent, और इसको क्या बोलते हैं, डेसिकेटिंग एजेंट और डेसिकेंट्स भी बोलते हैं ड्राइंग एजेंट को, ठीक है। आ, ओके, ड्राइंग हो गया हमारा या ड्राइंग एजेंट हो गया। अब हम देखते हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स। अब डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स क्या होते हैं देखते हैं। Dehydrating agent, dehydrating agents are the substance that can remove even a chemically combined water molecule from a compound. बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे क्या होता है, ड्राइंग एजेंट तो क्या करता था, दूसरे के साथ कंबाइन नहीं करता था, कुछ नहीं करता था, बस दूसरे का जो भी मॉइस्चर होता था वो एब्जॉर्ब कर लेता था, ठीक है। बट यहाँ पे क्या होने वाला है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट बच्चों वो होता है कि भाई अगर केमिकली दूसरे वाले अगर, अ, मॉलिक्यूल में वाटर प्रेजेंट है तो वो क्या करेगा, देखो dehydrating agent are the substance that can remove even a chemically combined water. अब जो केमिकली कंबाइंड वाटर भी होगा ना दूसरे कंपाउंड में, उसको भी हटा देगा, उसको भी क्या कर देगा, एब्जॉर्ब कर लेगा। जैसे कि यहाँ पे देखो C A S O four, C A S O sulphuric, sulphuric acid plus five H two. देखो यहाँ पे ये वाटर इस पे कंबाइंड था और यहाँ पे अगर मैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट डालूं तो देखो ये वाटर को तोड़ देगा, हटा देगा, रिमूव कर देगा। इसी को क्या बोलते हैं, डिहाइड्रेटिंग एजेंट। और डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग, डिहाइड्रेटिंग एजेंट वो होता है जो कि केमिकली कंबाइंड मॉलिक्यूल को भी ना रिमूव कर दे। तो देखो इसने वाटर को भी रिमूव कर दिया, तो देखो कितना इजी है ये, ठीक है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट और, अ, हमारा, अ, डिहाइड्रेटिंग एजेंट और हमारा क्या था दूसरा, ड्राइंग एजेंट, ठीक है, ओके, ठीक है। यहाँ पे आप देख लीजिएगा कि, अ, देखो ये गैस कैसे ड्राई होती है, गैस आर ड्राइड बाय, देखो गैस कैसे ड्राई कर सकते हैं हम, passing the gas, uh, through a concentrated sulphuric acid and concentrated sulphuric acid are strong Affinity of water, strong affinity of water, so it easily extract water from many substances. तो gases are dried by passing a sulphuric acid और concentrated sulphuric acid to the, ठीक है, तो ये देखिए concentrated sulphuric acid is use to, uh, dry gases, ठीक है। तो यहाँ पे हम, uh, गैस को कैसे ड्राई कर सकते हैं, by, uh, passing through, uh, concentrated sulphuric acid, ठीक है। फिर यहाँ पे एक और है, देख, passing through the drying tower और U, U, U tube containing, uh, the anhydrous sulphur sulphate, anhydrous sodium sulphate, and अगर अन, अनहाइड्रस सोडियम सल्फेट के साथ अगर हम इसको पास करेंगे यू ट्यूब से, यू ऐसे यू ट्यूब है ऐसे करके, यू, यू एक ट्यूब है, इससे अगर हम पास करेंगे यहाँ से, इससे अगर हम पास करेंगे तो तब भी क्या हो जाएगा, ये हमें क्या मिलेगा, गैस मिल जाएगी, ड्राई गैस, ठीक है ना, ठीक है। अब लिक्विड कैसे ड्राई होता है, लिक्विड, लिक्विड को हम कैसे ड्राई करेंगे, दे, अ, देखो by keeping overnight over anhydrous N A two S O four और M G S O four और C L two, C A C L two at a room temperature, the solid is then removed by the filtration, ठीक है ना। तो मैंने क्या करना है भाई, लिक्विड है, जैसे ये लिक्विड है तो मैंने मैग्नीशियम सल्फेट लेनी है, मैग्नीशियम सल्फेट लूंगा, ठीक है, सोडियम सल्फेट लूंगा और कैल्शियम, अ, अ, कैल्शियम क्लोराइड लूंगा। अगर कैल्शियम क्लोराइड उसमें मिलाऊंगा तो क्या होगा, वाटर पे जब ये मिलेगा ना तो ये कुछ रेसिड्यू छोड़ देगा नीचे, और रेसिड्यू छोड़ देगा ये नीचे, फिर मैं इसको फिल्टर कर लूंगा, है ना। तो ये क्या होता है, लिक्विड कैसे ड्राई होती है, ऐसे करके ड्राई हो सकती है कि लिक्विड ऐसे ड्राई हो सकती है कि भाई मैं इसमें कुछ, अ, डालूंगा, सी जैसे, अ, कैल्शियम क्लोराइड डाला तो वो क्या हो जाएगा, नीचे ये बैठ जाएगा, ठीक है, वाटर के साथ रिएक्ट करके ये एक रिएक्शन बनाएगा और फिर मैं उसको, उसको बाद में फिल्टर कर लूंगा। अब सॉलिड कैसे ड्राई होता है, सॉलिड भी कैसे ड्राई होता है, ए डेसिकेटर, डेसिकेटर से, a desiccator is a air tight glass vessel, ये देखिए ये है desiccator, air, air tight glass vessel है, अ, ठीक है, with a suitable dry agent, ठीक है, एक सूटेबल ड्राई एजेंट है, anhydrous calcium chloride place at the bottom, ये देखो एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड इसको बॉटम पे रख दिया, and it is use to dry the solid place in it. अब इसके अंदर जो भी सॉलिड होगा उसको ड्राई करने के काम आता है ये, ठीक है। यहाँ पे ये हमारा टॉपिक हमारा खत्म हो चुका है और यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों ये चार्ट, क्योंकि ये डिफरेंस पूछा जाता है, तो ये आपको जरूर करना है। ड्राइंग एजेंट क्या होता है और हमारा डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या होता है, ठीक है ना, ठीक है। तो हम देख लेंगे, they are removed, uh, remove moisture from the other substance, drying agent यहाँ से रिमूव करते हैं, और डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या करते हैं, दे केमिकली जो भी होता है, केमिकली कंबाइंड होता है, उससे वाटर को आराम से हटवा देता है, ये यही होता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट, ठीक है। और यहाँ पे देखिए they are use to dry gas like chlorine ये, ठीक है, और they are prepared substance like carbon monoxide, uh, और, uh, शुगर चारकोल, ठीक है ना। और They represent physical change और दे रिप्रेजेंट केमिकल। ये केमिकल चेंज रिप्रेजेंट करते हैं, ये फिजिकल चेंज रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ड्राइंग एजेंट और डिहाइड्रेटिंग एजेंट, ये इंपॉर्टेंट है बहुत, क्योंकि मैंने यहाँ पे 3 स्टार लगा दिया है, ये हमेशा पूछा जाता है डिफरेंस पे, ठीक है। ओके बच्चों, अब हम करते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा। तो बच्चों हमारा जो नया टॉपिक है वो है soft water and hard water. अब बच्चों SOFT WATER क्या होता है देखते हैं, और ये HARD WATER क्या होता है ये भी अच्छे से देखेंगे, ठीक है। तो SOFT WATER क्या होता है बच्चों, a water is said to be soft if it readily forms a lather with soap, और प्योर वाटर और water containing sodium, uh, salt easily gives a lather with soap, such water sample is known as a soft water. अब SOFT WATER अगर सिंपल भाषा में अगर हम बोलूँ कि भाई अगर मैंने पानी लिया, अब मुझे कैसे पता कि वो सॉफ्ट है कि हार्ड है? सबसे पहले मैंने साबुन लिया और पानी में अगर मैंने उस साबुन से हाथ धुला और अगर झाग बन रहा है तो बच्चों वो वाटर क्या कहलाता है? वो कहलाता है SOFT WATER. मतलब क्या, water is soft if it readily form lather with soap, ठीक है। जिसमें अगर झाग बनता है ना वो वाला पानी क्या होता है, SOFT WATER होता है। जो हमारे घर पे टैप वाटर आता है ना वो SOFT WATER होता है। जो रेन वाटर, जो बारिश से पानी आया ना वो भी हमारा SOFT WATER होता है, ठीक है ना। अब water containing sodium salt easily gives lather with soap. अब जो सॉल्ट, सोडियम सॉल्ट उसमें होता है तो वो क्या देता है, हमें झाग प्रोवाइड करता है, झाग होता है उसमें, है ना। उस जब अगर हम साबुन से अगर अपना हाथ धुले तो झाग होता है उसमें। तो such water sample is called as a soft water. Simple सी बात है, है ना। तो यहाँ पे लिखने वाली बात क्या है कि भाई वाटर है जो form, uh, which form lather with soap, ठीक है, is known as soft water. अब यहाँ पे देखिए डिस्टिल्ड वाटर और rain water is example of soft water. क्या बात है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए जो डिस्टिल्ड वाटर, हम्म, यहाँ पे इसको मिटाना पड़ेगा। और डिस्टिल्ड वाटर देखो, distilled water, distilled water and a rain water आ रहा है एग्जाम्पल ऑफ SOFT WATER, ठीक है। तो ये हम देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। एक डिस्टिल्ड वाटर और रेन वाटर जो होते हैं वो एग्जाम्पल होते हैं SOFT WATER के, मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, अब इस पे देखते हैं HARD WATER क्या होता है, ठीक है ना। HARD WATER क्या होता है, अब HARD WATER क्या होता है, water is said to be hard when, when it does not readily form a soft with readily, uh, readily form lather with soap. इसका मतलब क्या है बच्चों, जो HARD WATER होता है ना, आप कितना भी साबुन उस पानी के साथ रगड़ ले उस पर झाग ही नहीं आता, उसमें झाग ही नहीं आता, बहुत रेयर झाग आता है बिल्कुल। उस पा-, अगर तुम, अ, पानी जैसे HARD WATER के सामने अगर तुमने अपना हाथ रखा और साबुन से उसको धो रहे हो ना, तो उस पर झाग ही नहीं आता। उस वाटर को क्या बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों, उस वाटर को बोला जाता है HARD WATER. क्या बोला जाता है, HARD WATER. और बेसिकली हम HARD WATER के बारे में ही पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ HARD WATER।
अब ये HARD WATER होता क्या है, है ना, सिंपल वाटर है बस। SOFT WATER क्या होता है, जब मैं सोप से उस पर धोऊं तो बड़ा झाग आता है, पर HARD WATER को अगर मैं सोप से अपना हाथ धो लूं HARD WATER से तो झाग नहीं आता। ऐसा क्यों होता है, सबसे पहले देखेंगे ऐसा होता क्यों है। Cause of hard water, hard water होता क्यों है, ठीक है ना। तो पहले मैं यहाँ इसको हटा देता हूँ, ये लाल रंग बड़ा डिस्टर्बिंग है ना, सब चीज़ छुपा दे रहा है ये, ऐसी चीज़ रखनी नहीं चाहिए जो ख़राब कर दे सारा सीन, है ना। तो यहाँ पे मैं अब करता हूँ ग्रीन को ही ले लेता हूँ, अच्छा लग रहा है। कॉजेज ऑफ HARD WATER, अब क्या कॉज होता है HARD WATER का वो भी हम देख लेते हैं बड़े अच्छे से, ठीक है। CAUSE OF HARD WATER, ठीक है ना। तो मैं इसको नीचे लाता हूँ, क्या कॉज होगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, water of some springs, wells and river contain dissolve minerals, ठीक है। And this, if this happen to the conical player, यहाँ पे if it is happen to the, यहाँ पे मैं नीचे आ गया, ऊपर आना था मुझे अभी, यही तो दिक्कत है। यहाँ पे देखिए, if it is happen to the hydrogen carbonate and sulphate और chloride of sodium magnesium, water gets hard, ठीक है। HARD WATER contains bicarbonate और क्लोराइड और सल्फेट ऑफ कैल्शियम और मैग्नीशियम। अच्छा, यहाँ पे कॉजेज ऑफ हार्डनेस क्या होता है, हार्डनेस का क्या कॉज है, मतलब हार्ड क्यों हो जाता है वाटर? हार्ड इसलिए हो जाता है बच्चों वाटर कि वहां पे क्या होता है, बाइकार्बोनेट्स उसमें मिल जाते हैं, क्लोराइड उसमें मिल जाते हैं, sulphate of calcium and magnesium उस पर मिल जाते हैं। और ये होता कैसे है, ये HARD WATER बेसिकली ना आपको बताऊं कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, गांव में, विलेज में। अब विलेज में क्यों मिलेगा सर, विलेज में क्यों मिलेगा, है ना, मैं बताता हूँ। क्योंकि विलेज में क्या होता है, वहां पे क्या होता है, पानी के वो होते हैं, स्रोत होते हैं वहां पे, तो वो पहाड़ से पानी, अ, पा-, पहाड़ से पानी निकलता है और लोग क्या होता है वहां पर अपना, अ, अ, वो क्या बोलते हैं, बाल्टी वुल्टी लेके जाते हैं, पानी भरते हैं। विलेज में तो ऐसे ही होता है। तो जो पानी आता है ना वो कहाँ से आता है, रॉक्स, अ, रॉक्स चट्टानों से, चट्टानों से बहते हुए आता है। उस चट्टानों में क्या होता है, बाइकार्बोनेट, क्लोराइड, मैग्नीशियम और कैल्शियम सल्फेट उस पर मिक्स हो जाते हैं उस पानी में। और उस पानी में जब वो मिक्स हो जाते हैं ना, तो उस पानी को क्या बना देते हैं, वो हार्ड बना देते हैं। क्या बना देते हैं, हार्ड बना देते हैं। तो समझ में आया। इसीलिए विलेज में ना, एक बार मुझे याद है मैं विलेज में गया और विलेज में ना मैं अपने हाथ खाना वाना खा के और मैंने अपने हाथ धुले, तो भाई मेरे हाथ से मुझे ऐसा लग रहा कि साबुन का झाग तो आ ही नहीं रहा, साबुन का झाग नहीं आ रहा, पर मुझे पूरा स-, अपना हाथ बिल्कुल ऐसा लग रहा कि भाई मैं साबुन लगा रखा है, और वो मैं उसको पानी डालते रह रहा हूँ और मुझे लग ही नहीं रहा यार मैं अपना हाथ धो रहा हूँ। तो उस दिन मुझे पता चला, फिर मैंने पूछा किसी से, कि यार ये ऐसा क्यों हो रहा है। मैं ऊपर बहुत छोटा सा था, मैं फोर्थ फिफ्थ क्लास में रहूँगा, मुझे समझ में नहीं आया ये हो क्या रहा है। फिर मैंने किसी से पूछा तो उन्होंने बोला ऐसे ही होता है, है ना। तो मैंने भी समझ लिया कि ऐसे ही होता होगा। पर जब मैं थोड़ा नाइन्थ में आया, टेंथ में आया, तो मुझे पता चला कि भाई HARD WATER वहाँ पे ऐसा क्यों होता था जब मैं हाथ धुलता था, कि मेरे को ऐसा क्यों लगता था कि मेरा हाथ पूरा ढंग से नहीं धुला और अभी भी मेरे हाथ में साबुन लगी हुई है, वो HARD WATER की वजह से होता था। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया HARD WATER, अ, कैसे कॉज होता है, ठीक है ना। HARD WATER कैसे होता है, जिस-, जब, जब पानी में bicarbonate, chloride, sulphur, अ, अ, कैल्शियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट मिलता है ना, तब वो क्या होता है, एक HARD WATER में कन्वर्ट हो जाता है। पानी जो होता है वो HARD WATER बन जाता है। और वो क्यों होता है, क्योंकि गाँव विलेज में, विलेज में, विलेज में क्या होता है, वो जो पानी आता है वो कहाँ से आता है, चट्टानों से अंदर बहते हुए आता है, स्रोतों से आता है। तो वहाँ पे वो जो वाटर होता है ना वो हार्ड हो जाता है। क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है, क्योंकि उसमें सारी क्या हो जाती है, सारी चीज़ें, सारी चीज़ें मिक्स हो जाती है, मिनरल, सारे मिनरल्स उसमें मिक्स हो जाते हैं, इसलिए वो उसको हार्ड कर देते हैं, ठीक है ना। ठीक है, ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। क्या बात है, क्या बात है, है ना। मजे में पढ़ने वाले, मजे में पढ़ना है यार, मजे में पढ़ना है, टाइम कोई दिक्कत नहीं है, टाइम का कोई दिक्कत नहीं है, मजे में पढ़ो बस। देखो जैसे कि यहाँ पे बता रखा है, एक conical pillar which grows downwards, which grows downward from the roof. अब रूफ से देखो, ये रूफ है, you roof से नीचे के लिए डाउनवर्ड ये क्या है, एक कोनिकल पिलर बना हुआ है, जिसको क्या बोलते हैं, स्लेक्साइट, है ना, स्लेक्साइट, हाँ ऐसे ले, हाँ stalactite, and, and the one which grows downward from the, uh, floor. अब ये जो फ्लोर से और ये ऊपर ऐसे नीचे से जो ऊपर बह रहा है from this cave is called stalagmite, stalagmite. अब स्लेगमाइट ये होता है और स्लेगसाइट ये होता है, ठीक है। अब ये क्या है, देखो ये भी क्या है, पहाड़ों में, स्रोतों में होते हैं ये, ये केव के अंदर, गुफाओं के अंदर होते हैं। अब यहाँ से देखो पानी बहेगा तो भाई यहाँ से जब पानी बहेगा तो इससे क्या चिपकेगा ये। अब जब पानी यहाँ से बहेगा, ऑब्वियस सी बात है, जब पानी बहेगा भाई इससे, अब जब इससे पानी बहेगा तो क्या होगा, पानी जब बहेगा तो देखो if water flows over beds of gypsum, a little bit of gypsum get dissolved in water and make it hard. Simple सी बात है, कोई भी चीज अब यहाँ से पानी बह रहा है तो भाई कोई ना कोई चीजें इंप्योरिटी, कुछ ना कुछ मिनरल्स उस पर लगेंगे, जैसे जिप्सम लग रहा है या कैल्शियम कार्बोनेट लग रहा है, कुछ ना कुछ लगेगा और डिसॉल्व होगा तो उसको हार्ड बना देगा। तो ठीक है, यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे types of hardness, types of hardness, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप ऑफ हार्डनेस, ठीक है। कितने प्रकार की हार्डनेस होती है, तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ दो प्रकार की हार्डनेस होती है। एक होती है टेम्पररी, ठीक है, जो कि थोड़े टाइम के लिए होती है, टेम्पररी होती है, और एक होती है परमानेंट, जो भाई परमानेंट होती है उसको मैं चेंज नहीं कर सकता, ठीक है। एक होती है टेम्परेरी जिसको मैं चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, उसको मैं परमानेंट बना सकता हूँ। टेम्परेरी से मैं कुछ चेंजेस कर सकता हूँ, तो टेम्परेरी हार्डनेस है, इसको मैं सॉफ्ट बना सकता हूँ, पर जो परमानेंट होगा उसको मैं फिर SOFT WATER नहीं बना सकता, ठीक है। जो हार्ड है तो हार्ड ही रहने वाला है वो, क्योंकि उसमें परमानेंट हार्डनेस है, ठीक है। अब ये टेम्परेरी हार्डनेस और परमानेंट हार्डनेस में मैं आता हूँ पहले अभी, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं कि hardness of water is of two types, temporary hardness and permanent hardness, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा टेम्परेरी हार्डनेस के बारे में आने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पे मैं इसको मिटा लेता हूँ। अब आप अब यहाँ पे लिख लेना आप, ठीक है ना। ये, ये जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप पॉज करके अपना नोट्स बनाते रहिए प्लीज़, कि बहुत इंपॉर्टेंट है नोट्स बनाना, ठीक है ना। तो मैं अब, अ, इसलिए मैं आराम आराम से पढ़ाता हूँ और थोड़ा सा ना आप पॉज करके पढ़ लिया करो, क्योंकि कभी-कभी मैं जल्दी भी जल्दी जल्दी फ्लो में जल्दी जल्दी भी बोल देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए टेम्परेरी हार्डनेस और permanent hardness. Water contain only hydrogen carbonate of calcium and magnesium is called temporary hardness. बहुत इंपॉर्टेंट है, the water that contains only hydrogen carbonate of calcium and magnesium. Calcium carbonate और मैग्नीशियम कार्बोनेट जिस पे होगा ना वो टेम्पररी हार्डनेस होगा, वो टेम्पररी हार्डनेस होगा, ठीक है। उसमें क्या होगा, टेम्पररी हार्डनेस होगा, जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम या हाइड्रो, अच्छा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जिस पे होगा ना वो टेम्परेरी हार्डनेस होगा, ठीक है, उसकी टेम्परेरी हार्डनेस रहने वाली है, ठीक है ना। अब टेम्परेरी हार्डनेस ऐसा है कि भाई मैं उस पर क्या कर सकता हूँ, उसमें मैं कुछ चेंजेस करके उसको हार्डनेस से सॉफ्ट में कर सकता हूँ, टेम्परेरी है ना वो, परमानेंट नहीं है, ठीक है ना। ओके जी, तो याद रखेंगे ना आप। तो जो टेम्परेरी हार्डनेस होता है, टेम्परेरी जो हार्डनेस होता है, टेम्परेरी हार्डनेस होता है वो कैसे कंटेन होता है, वो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट उस पर रहता है, इसलिए वो टेम्परेरी हार्डनेस वाटर रहता है, ठीक है, इसलिए वो टेम्परेरी रहता है, ठीक है ना। यहाँ पे याद रखने वाली बात हमें पे यही है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप जरूर लिख लेना कि भाई टेम्परेरी हार्डनेस कैसे रहता है। Water contain only hydrogen carbonate of calcium and magnesium is called the temporary hard water, ठीक है। जो वाटर कंटेन करेगा कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, वही temporary hard, temporary hard water कहलाएगा, ठीक है ना। अब ये जो TEMPORARY HARD WATER है उसके एडवांटेजेस भी है और डिसएडवांटेजेस भी है। तो पहले एडवांटेज देख लेते हैं, उसके बाद डिसएडवांटेज देखेंगे। तो एडवांटेज क्या है HARD WATER के? सिंपल है, जो SOFT WATER होता है वो बिल्कुल free from the dissolve salts होता है, बिल्कुल प्योर वाटर होता है सॉफ्ट वाला, और बिल्कुल उस पर कोई भी, अ, सॉल्ट डिजॉल्व नहीं होता, इसलिए वो टेस्टलेस होता है बिल्कुल। पर पर HARD WATER में, अ, सॉल्ट के कारण, HARD WATER में बहुत सारे सॉल्ट्स उसमें मिल जाते हैं, तो उस, उस पानी को वो टेस्टी बनाते हैं, टेस्टी बनाते हैं, ठीक है। तो hard water is therefore is use for the preparation of wines and beverages, ठीक है। तो इसीलिए जो HARD WATER होता है ना, उसको वाइन में और ब्रीवरेजेस में, जैसे कोल्ड ड्रिंक फोल्ड ड्रिंक, इस पे बनाने के बहुत काम आता है ये, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट पॉइंट हो गया कि भाई वाइन बनाने के काम आता है और ब्रीवरेजेस बनाने के काम आता है, ठीक है ना। पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट जो है, calcium and magnesium, uh, salts present in small amount of hard water are essential for the growth of teeth and bones. क्या बात है, जो पानी, जो HARD WATER होता है ना, जिसमें क्या होता है, मैग्नीशियम सॉल्ट होता है, मैग्नीशियम सॉल्ट ऑफ कैल्शियम होता है, वो किसके लिए हेल्प करता है, वो हमारे ग्रोथ के लिए, हमारी ग्रोथ के लिए, हमारे बोन्स के लिए, हमारे टीथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एसेंशियल चीज़ है वो। तो इसलिए हार्डनेस ऑफ वाटर भी सही होता है। तीसरा क्या है, hard water check the positioning of water from a lead pipe. तो जो हार्ड, HARD WATER होता है वो, अ, पोजीशन, अ, पोजीशन के लिए भी, अ, लेड, जो लेड पाइप होते हैं ना, लेड पाइप में HARD WATER क्या होता है, पोजीशन के लिए भी यूज होता है, ठीक है। तो इतना आप लिख दोगे वही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। आते हैं हम नीचे। अब इसके डिसएडवांटेज क्या है, हमने एडवांटेज तो देख लिया बहुत प्यार से, बहुत मज़ा भी आया एडवांटेज देखने में, पर इसके डिसएडवांटेज क्या है, बस इसका डिसएडवांटेज यही है मेरे बच्चों कि भाई देखो, hard water is not soluble for the processing steam. अब HARD WATER में ना क्या होता है, अब जैसे मैंने एक ट्यूब ली, ठीक है, अब इसके अंदर अगर मैंने HARD WATER डाल दिया और अगर स्टीम हो गई ना यहाँ पे, अगर मैंने स्टीम प्रोड्यूस की तो ये क्या हो जाएगा, डिपॉजिट हो जाएगा, इसकी, इसकी वॉल्स में ना डिपॉजिट हो जाएगा। देखो ये, ये देखो, ये ट्यूब की ये वॉल्स पे डिपॉजिट हो गया ना। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ब्लॉक कर देगा इसको, इस पासेज को ब्लॉक कर देगा। इसलिए हमेशा याद रखो कि कोई भी ट्यूब हो उसके अंदर मैं अगर जैसे पानी गर्म कर रहा हूँ या पानी का स्टीम हो रहा है तो यहाँ पे ना ये डिपॉजिट हो जाता है। जैसे कि मोस्ट एग्जाम्पल देखा होगा आपने, वो देखा है आपने, केतली होती है जो, अ, जिसमें हम चाय बनाते हैं और पानी गर्म करते हैं, ठीक है, केटल होता है, उसमें देखा होगा आपने ना, जब आप पानी उबालते हैं तो एक दो महीने बाद देखना उसके नीचे ना ये वाइट वाइट सा स-, स-, जमा, जमा हो जाता है यहाँ पे, वाइट वाइट सा। तो वो क्या होता है, देखो वो क्या होता है, वहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट जमा हो जाता है। तो it is, uh, very very disadvantage of hard water कि अगर मैं उसको बॉयल करूँ तो वो डिपॉजिट हो जाता है नीचे, तो ये बहुत ही ख़राब चीज़ है ना। तो steam are usually, uh, made, made in boilers which are made up of number of narrow tubes. अब देखो जो नैरो ट्यूब्स में होते हैं यहाँ पे ये डिपॉजिट हो जाता है तो ये ख़राब कर देता है इस चीज़ को, है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा इसका डिसएडवांटेज है। तो आप ये देख लेना, बड़ा, बड़ा ही ईजी है, बिल्कुल जो मैंने आपको बताया बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही है, आप इसको एक बार देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है जी। अब यहाँ पे हम देखते हैं आ, कैसे हम रिमूव कर सकते हैं हार्डनेस को, है ना। तो रिमूव कैसे कर सकते हैं वो आगे हम देखते हैं, ठीक है। तो बच्चों अब हम करने वाले हैं रिमूव, अ, रिमूवल ऑफ हार्डनेस, ठीक है। मैं कैसे, अ, परमानेंट, अ, सॉरी, कैसे मैं टेम्परेरी हार्डनेस को रिमूव कर सकता हूँ। सबसे पहला मेथड क्या है मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहला मेथड है हमारा, सबसे पहला मेथड है, मैं अगर उस पानी को बॉईल कर दूँ बाय बॉइलिंग, अगर मैं उस पानी को बॉईल कर दूँ जो कि हमारा क्या है, हमारा एक टेम्परे, यहाँ पे मैं ये पानी में कर देता हूँ, इसमें मिला देता हूँ पानी, ये एक बीकर है और इसमें मैं पानी, पानी इसमें कर देता हूँ, ठीक है, ये HARD WATER है और इसको अगर मैं नीचे से बॉईल कर देता हूँ मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं इसको बॉईल कर देता हूँ, अगर मैं नीचे से इसको बॉईल कर देता हूँ, हैं, इस पर नीचे मैं आग लगा दूँ और बॉईल करने लग दूँ, तो यहाँ पे क्या होने वाला है, देखो यहाँ पे क्या होने वाला है, बहुत अच्छे से देखना है इसको। The soluble hydrogen carbonate are converted into insoluble carbonate. तो जो भी हाइड्रोजन कार्बोनेट इसके अंदर थे HARD WATER के अंदर, जब मैं इसको बॉईल करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, इनसॉल्युबल कार्बोनेट में चेंज हो जाएँगे। और जब इन कार इन इनसॉल्युबल कार्बोनेट में ये चेंज हो जाएँगे तो मैं इसको फिल्ट्रेशन के मदद से निकाल सकता हूँ। तो वो जो HARD WATER होगा बेसिकली मेरा क्या बन जाएगा, SOFT WATER बन जाएगा। तो पहला प्रोसेस क्या है, मैं जब उसको बॉईल कर दूँ, उस HARD WATER को मैं TEMPORARY HARD WATER को मैं बॉईल कर दूँ तो वो क्या हो जाएगा, मेरा SOFT WATER में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ पे जो भी हाइड्रोजन कार्बोनेट्स हैं वो क्या हो जाएगा, इनसॉल्युबल कार्बोनेट्स में कन्वर्ट हो जाएँगे। फिर मैं उसको अलग कर सकता हूँ फिल्ट्रेशन की मदद से और फिर वो हमारा क्या हो जाएगा, SOFT WATER में मिल जाएगा, ठीक है। ये तो मेरा था पहला मेथड। क्या बात है, पहला मेथड हो गया कंप्लीट। फिर सेकंड मेथड हमारा क्या है मेरे बच्चों, बाय एडिंग द लाइम, और इसको हम क्या बोलते हैं, क्लर्क, क्लार्क प्रोसेस भी बोलते हैं, क्लर्क कह रहा हूँ, क्लार्क प्रोसेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, क्लार्क प्रोसेस। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी एक दो नंबर में पूछा जाता है कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ बाय एडिशन, मैं भाई टेम्पररी हार्डनेस को कैसे रिमूव कर सकता हूँ बाय क्लार्क प्रोसेस, या फिर मैं क्या बोल सकता हूँ उस पर लाइम ऐड कर दो। क्या करते हैं यहाँ पे मैं बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्या लिया, एक, एक, आ, ये लिया, बाल्टी ली, इसमें पानी है और इसमें मेरा HARD WATER है, ठीक है। यहाँ पे क्या किया देखिए, the more practical method is to add calculated slag lime, ठीक है, calculated slag lime, the lime is first thoroughly mix with water. अब यहाँ पे मैंने स्लेग लाइम लिया और वाटर के साथ थ्रोली मिक्स कर दिया, ठीक है, इसमें पानी के साथ इसको मिला दिया इन the tank, ठीक है, एक टैंक में, ये टैंक में मैंने इसको मिला दिया। Then feed into another tank. अब यहाँ पे जो टैंक है जिसमें मेरा HARD WATER है, HARD WATER है, यहाँ पे तो मेरा एक सिंपल वाटर था जिसमें मैंने स्लेग लाइम पानी में मिलाया। अब ये जब मिला दिया तो इस HARD WATER में मैंने इसको मिक्स किया, और जब मैंने इसमें HARD WATER में मिक्स किया तो इसको ना पैडल मारते रहना है, मतलब इसको घुमाते रहना है, घुमाते रहना है। तो जब मैं इसको पैडल मारते रहा, दोनों को पैडल, यहाँ पे ये जो स्लेग वाटर था, स्लेग लाइम था, इसको मैंने वाटर के साथ मिक्स किया और फिर यहाँ पे एक HARD WATER के कंटेनर में इसको डाल दिया। और यहाँ पे ना आ, मतलब मैं क्या करता रहा, पैडल मारता रहा, रिवॉल्विंग पैडल, जैसे वो होता है ना रिवॉल्विंग या चरखी चला दी इसके अंदर, तो ये पानी ऐसा हिलता रहा हिलता रहा, और जब ये पानी हिलता रहा, जब ये थ्रोली मिक्स हो गया तो यहाँ पे क्या हुआ, most of the calcium carbonate, जितना भी इसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट होता है ना जो इसको हार्ड बनाता है, वो सारा नीचे सेटल डाउन हो गया।
और जब सारा कैल्शियम कार्बोनेट सेटल डाउन हो गया तो मैंने क्या कर दिया, इसको फिल्टर की मदद से इसको हटा दिया। और फिल्टर के मदद से जब मैं कैल्शियम कार्बोनेट हार्ड वाटर से जब कैल्शियम कार्बोनेट निकल जाता है, ऑब्वियस सी बात है फिर वो क्या हो जाएगा, सॉफ्ट ही हो जाने वाला है। तो यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं, Clark, Clark process, Clark process, Clark, Clerk बोल रहा हूँ मैं बार बार, क्लार्क प्रोसेस, ठीक है ना। तो समझ में आया क्लार्क प्रोसेस क्या होता है, ठीक है ना, कि भाई मैंने एक स्लेग लाइम लिया, स्लेग लाइम को मैंने पानी में मिलाया, फिर बड़ा सा कंटेनर था जिसपे क्या था, जिसपे क्या था मेरा, क्या था, क्या था, क्या था, जिसमें मेरा क्या था, हार्ड वाटर था। हार्ड वाटर को और स्लेग लाइम वाटर, स्लेग लाइम को मैंने उस, उसमें डाल दिया, ठीक है, और उसमें एक हाथ मारता रहा या चप्पू चलाता रहा या पैडल चलाता रहा, और उसको जब मिक्स में घुमाता रहा घुमाता रहा तो क्या हो गया, कैल्शियम कार्बोनेट जितना भी था हार्ड वाटर से वो नीचे सेटल डाउन हो गया, उसको मैंने फिल्टर से हटा दिया। इसी को क्या बोलते हैं भाई, क्लार्क प्रोसेस। क्या बात है, है ना। तो ये सेकंड प्रोसेस हो गया। अब थर्ड प्रोसेस कैसे है, थर्ड प्रोसेस क्या है कि भाई मैं, आ, हार्ड वाटर को, आ, हार्ड वाटर को क्या कर दूं, क्या कर दूं, रिमूवल ऑफ हार्ड वाटर। कैसे रिमूव हो सकता है hard water, by, by, by adding washing soda. अगर मैं वॉशिंग सोडा उस पर ऐड कर दूं तो भी क्या हो सकता है, वॉशिंग सोडा अगर मैं ऐड कर दूं किस पे, हार्ड वाटर पे, तो भी क्या है, हार्डनेस रिमूव हो सकती है, टेम्पररी हार्डनेस की। When the washing soda और soda ash is added to the hard water corresponding insoluble carbonate settle down. तो जितने भी इनसॉल्युबल कार्बोनेट होते हैं वो नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे और फिर मैं फिल्ट्रेशन की मदद से उसको हटा दूंगा। तो देखो कितना इजी प्रोसेस है। एक तो क्लार्क प्रोसेस हो गया, दूसरा वॉशिंग सोडा हो गया, तीसरा उसको बॉयल करके भी हम हार्डनेस रिमूव कर सकते हैं। तो देखो कितना ईजी प्रोसेस हो गया है ना। अच्छा जी, क्या बात है, क्या बात है, है ना, ठीक है। तो देखो कितना इजी है। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, रिमूवल ऑफ परमानेंट हार्डनेस। अब रिमूवल ऑफ परमानेंट, अब जो परमानेंट हार्डनेस है उसको मैं कैसे रिमूव कर सकता हूँ? सबसे पहले तो परमानेंट हार्डनेस जो होता है ना वो बहुत रेयर हो गया कि जिसको मैं रिमूव कर सकता हूँ, वो छोटे से प्रोसेस में ही काम करता है। तो देखो, to remove permanent hardness of water it is treated to be calcul-, calculated quantity of soda ash when it is following is take place. मतलब छोटे प्रोसेस में ही मैं इसको परफॉर्म कर सकता हूँ, बड़े लार्ज प्रोसेस में मैं इसको परफॉर्म नहीं कर सकता। तो सिंपल सी बात है यहाँ पे, है ना। देखो यहाँ पे नोट देख लो पहले, the above method are suitable for the domestic purpose, सिर्फ डोमेस्टिक पर्पस में ही यूज हो सकता है when small amount of water has to be treated, ठीक है, बड़े अमाउंट ऑफ वाटर में नहीं हो सकता ये काम, ठीक है ना। तो बड़ा ईजी है। If hardness is both temporary and permanent, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है मेरे प्यारे बच्चों। हार्डनेस एंड सॉफ्टनेस के बारे में हम अच्छे से देख सकते हैं। तो हार्डनेस सिर्फ हम पे, हमें क्या करना है, इस हार्डनेस चैप्टर में ही हमें इसको, अ, हार्ड, हार्ड वाटर में ही हमें ज़्यादा डील करना है, ठीक है, इस पे। तो हमने क्या देखा, सबसे पहले सॉफ्ट क्या होता है, हार्ड क्या होता है, ठीक है ना, फिर कॉज क्या होता है हार्ड वाटर का, फिर कैसे मैं उस हार्ड वाटर को रिमूव कर सकता हूँ, ठीक है ना। सिंपल सिंपल बात है। और ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है मेरे प्यारे बच्चों। तो अब मेरे ख्याल से अब मैं नेक्स्ट जो चैप्टर कराने वाला हूँ वो है, उम, क्या कराया जाए, हम्म, हम्म, क्या कराया जाए, चलो देखते हैं, फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या कौन सा चैप्टर करना चाहोगे नेक्स्ट ICSE CLASS 9 CHEMISTRY का। तो हमारा ये वाटर टेम्पलेट कंप्लीट हो चुका है। बेसिकली ये 4-5 प्लेलिस्ट में गया, मैं पूरा डीपली थोरोली आपको पढ़ाया है, पॉइंट बाय पॉइंट पढ़ाया, ठीक है। मैंने ऐसे नहीं पढ़ाया कि एक घंटे में कंप्लीट कर दूं, पूरा मज़ेदार करके, मज़े में पढ़ो करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तब तक, अ, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को और शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा को, ठीक है। ओके बच्चों, बाय बाय।